पीएम मोदी ने मंत्रियों को विभागों का बटवारा कर दिया किंद्री मंत्रियों को उनका विभाग मिल गया है अमिर्श शा को ग्रे मंत्राले, एस जैशंकर को विदेश मंत्राले, राजनात सिंग को रक्षा मंत्राले, निर्मिला सीता रमन को वित्त मंत्राले दिया गया है और अमिर्श शा को एक बार फिर से ग्रे मंत्राले के जम्यदारी दी गई है इसके बार राजनात सिंग को रक्षा मंत्राले पहले भी इने रक्षा मंत्राले दिया गया था एस जैशंकर को भी पहले वदीश मंत्राले की जिम्यवदारी दी गई थी और एक बार फिर से वही मंत्राले उनके नाम है निर्मिला सीता रमन को भी वत्त मंत्राले दोबारा दिया गया है नतन गड़करी की बात कने तो इन्हें भी सड़क और परिवहन मंत्राले दोबारा दिया गया है गिरास सिंग जो बहार के फायर ब्रांड नेता है उन्हें टे कुर्णा देवी को महिला एवं बाल विकास मंत्राले दिया गया है। इसके बाद अश्वणी वैश्णव की चर्चा कर लेते हैं। राजी से इस बाद लोगसवा का चनाव जीता रक्षा राज्य मंत्री ने बनाया गया है। किरिन रिजीजू को संसद्य कारे मंत्राले दिया गया है। महिला एवं विकास कल्यान मंत्राले दिया गया है। इसके साथ-साथ भुपिंद्र रियादव की बात करेंगे उन्हें पर्यावरन मंत्राले दिया गया है। तो पर्यावरन मंत्राले भी बहुत ही महत्रपोन जम्यदारी है। भुपिंद्र रियादव के लिए जी किशन रिड़ी को कोईला एवं खनन मंत्राले के जम्यदारी दी गया है। तो आज मोदी कैबनेट में किसे किसे कौन सा मंत्राले दिया गया इसकी पूरी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। जी किशन रिड़ी को कोईला एवं खनन मंत्राले दिया गया है। इसके साथ ही आगे बढ़ते वे अने नामों की भी चर्चा हम करेंगे लेकिन इसके अरावा आपको बताएंगे किस तरीके से मोदी कैबनेट 3.2 में मंत्रियों के विभागों का बटवारा किया गया है। और चलिए मोदी 3.2 में कैसे मंत्रियों को विभागों का बटवारा हुआ। शित्र में आता है नितिन गड़करी को सडक के विम परिवहन मंत्राले दिया गया है। और अमिर्शा फिर से ग्रिह मंत्री बने हैं। ग्रिह मंत्री का पद प्रदान मंत्री के बाद दूसरे नंबर का है। ग्रिह मंत्री के पास आंत्रिक शुरक्सा की जिम्मदारी होती है। और देश का बहुत बड़ा पुलिस बल इनके अधिकार शित्र में आता है राजनात सिंग की बात करें तो राजनात सिंग को रक्षा मंत्राले के जिम्यदारी दी गई है राजनात सिंग फिर से रक्षा मंत्री बने हैं और रक्षा मंत्री रक्षा मंत्राले के प्रमुक होते हैं सरकार में रक्षा मंत्री का पद बहुत ही ज्यादा विशीश बहुत ही महतपुन होता है रक्षा और सुरक्षा संबंधी मामलों पर नीती नर्देश बनाना और बनाए गई नीतियों को लागू कराना इनकी महत पुर्ण जिम्मधारी है बियार की अगर हम बात करेंगी तो राजीव रंजन सिंग और फललन सिंग की बात करेंगी जनें पंचायती राज मंत्राले दिया गया है और मतस्य पालन पशुपालन और डेरी मंत्री ये बनाए गए हैं बियार के नजरिये से बहुत ही एहम मंत्राले, इसके पहले ये मंत्रादे गिराथ जिंग के पास था, पंचाती राज की जरिये गाउं का विकास वो कर सकते हैं, मतस्य पालन पर जुपालन और डेरी मंत्राले के जरिये रोजगार के अवसर भी पैदा किये जा सकते हैं, यान की नजरिये सी ये भी बहुत ही महत्पुन मंत्रा ले बिहार में छोटी और मध्यमुद्योग की बहुत सारी संभावना हैं अगर जीतन राम मांजी ने अच्छे से काम कर दिखाया तो बिहार का काया कल्प हो सकता है और पलायन को एक हद तक रोका जा सकता है चराग पासवान खादे प्रसंसकरण उद्योग मंत्री हैं जराग पासवान को खादे प्रसंसकरण मंत्री बनाया गया है पशुबती पारस इस विभाग को पहले भी समाल चुके हैं खादे प्रदार्थों की प्रोसेसिंग यानि की खादे प्रदार्थों को प्रोसेस कराना इस मंत्राले क अंतरगत आता है आसान शब्दों में कहें तो मजफरपुर की लीची और भागलपुर में आम का उत्पादन अधिक होता है आम लीची की पैकेजिंग कर देश दुनिया में बेचने की विवस्था फूड प्रॉसेसिंग विभाग के अंतरगत आती है बैहार के लिए ये मंत् टेक्स्टाइल डिपार्टमेंट इन्हें दिया गया है टेक्स्टाइल मिनिस्ट्री के मिनिस्टर है ये किरात सिंग को कपड़ा मंत्री बनाए गया है भागलपुर सिल्क सिटी के नाम से पूरे देश भर में मशूर है और विदेशों में भी बिहार में बहुत मांग है ट बढ़ते हैं आगे रामनाथ ठाकूर ग्रिशी और किसान का लिअन मंतराले में राज्य मंतरी बनाए गए हैं बेहा के खिषी प्रदान राज्य है और रामनाथ ठाकूर ब्यार के किसानों के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं ब्यार के किसानों की दशा और दशा बदली जा सकती है नित्यानंद्राई गुरह राज्यमंत्री बनाए गया है नित्यानंद्राई को फिर से गुरह राज्यमंत्री बनाए गया है ग्रह मंत्राले के पास देश के अंदरूनी सुरक्षा की जिम्मदारिया होती है और प्रिधान मंत्री के बाद ग्रह मंत्री दूसरा सबसे ताकत्वर मंत्री होता है उसी ग्रह मंतराले में राज्य मंतरी होना बहुत ही बड़ी जम्मेदारी है और बहुत बड़ी बात है सतीश शंद्र दूबे को कोईला मंत्राले में राज्य मंत्री और खान मंत्राले में राज्य मंत्री मनाय गया है कोईला और खनन मंत्राले को बहुत ही महत्पूर्ण मंत्राले मना जाता है क्योंकि पूरे देश में खनन का काम इसी मंत्राले की जिम्मे होता है और बिहार की अर्थविवस्था में खनन का बहुत बड़ा योगदान है कोईला राज्यमंत्री के तौर पर सतीश शंद्र दूबे बिहार के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं राजभूशन चोधरी जल शक्ती मंत्राले में राज्यमंत्री हैं और लोगों के लिए शुद्ध जल बहुत जरूरी है शुद्ध जल घरघर तक पहुँचाना इसी मंत्राले का काम है और सरकार घरघर तक नल का जल इसी मंत्राले के जरिये पहुँचाती है बिहार में वैस कि बिहार के लोगों की उम्मीदों पर ये मंत्री कितने खड़े उतरते हैं और बिहार के विकास को कहां तक ले कर जाते हैं